नमस्कार, मेरा नाम Dr. Nazim Ali है और मैं Founder & Director हूँ NeuroMind TMS में। देखिए, काफ़ी समय से काफ़ी पेशेंट्स को देखने के बाद, काफ़ी समय से काफ़ी पेशेंट का Treatment करने के बाद हमें कुछ ऐसी चीज़ें देखने को मिली हैं जिससे हमें ये पता लगता है कि काफ़ी पेशेंट जो मेंटल डिसऑर्डर के शिकार होते हैं उनकी प्रॉब्लम बढ़ इसलिए भी जाती है कि वो डायग्नोस बहुत देर में होती है, मतलब उसका पता बहुत दिन में, दिन बाद चलता है। जैसे अगर मैं सिर्फ Depression की बात करूं, Depression का पेशेंट के सिम्टम जैसे सब लोगों को पता है कि उदासी होती है, sadness होती है, मूड ऐसा रहता है, कुछ मन नहीं करता है, खुशी चली जाती है, हमेशा लगता है suicidal thoughts आ रहे हैं, कुछ चीज़ें लाइफ में होने के बावजूद भी उनका एहसास नहीं होता है, ये हैं सिम्टम। कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ ये, क्योंकि ये वो सिम्टम है जो एक कॉमन मैन को पता है, आजकल हर जगह आपको मिल जाएंगे वो चीज़। लेकिन कुछ Depression के केस ऐसे होते हैं जिनके सिम्टम उतने कॉमन नहीं होते हैं जिनकी जानकारी आपको मालूम हो। ये ज़रूरी हो कि आपको पता ही है कि Depression का सिम्टम ये भी हो सकता है। तो अगर कोई पेशेंट काफ़ी समय से आपके साथ, मतलब कोई व्यक्ति है जो आपके साथ है काफ़ी समय से और अचानक उसके अंदर एक बदलाव आता है, तो मैं ये बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि उनको मेंटल डिसऑर्डर है, लेकिन मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि उनको मेंटल डिसऑर्डर नहीं हो सकता है। तो इसमें कोई बुराई नहीं है। आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है इन बातों का कि अगर उनके अंदर आपको सडन चीज दिखता है, एग्जाम्पल के तौर पे अगर मान लीजिए कि आपके साथ कोई व्यक्ति है जिसको आप कम से कम भी दो साल या तीन साल से जानते हैं और तकरीबन डेली ही आपकी उनसे मुलाकात होती है, और आप उनके अंदर एक अजीब सा चेंज ये देखते हैं कि उनका बोलने का तरीका, उनके खाने पीने का तरीका, उनके रिएक्शन का तरीका, या आपको लगता है कि बहुत जॉली नेचर का था और अभी एकदम उदास हो गया है या लड़ाई बहुत ज्यादा कर रहा है, बात इतनी बड़ी नहीं है लेकिन इरिटेशन बहुत ज्यादा है, तो आप डेफिनेटली उसको एक एडवाइस करके या आप साथ में उनके या उनको किसी भी तरीके से जिससे उनको रिएक्शन इस तरह के, क्योंकि देखिए Psychiatry फील्ड ऐसी है जहां पर आप किसी को भी ये बताएंगे कि कुछ भी एक मूड चेंज हो रहा है कि आप psychiatrist के पास या psychologist के पास चले जाओ तो वो रिएक्शन में जवाब ये आएगा कि नहीं मैं कोई पागल हूँ क्या। तो ये एक अलग टॉपिक है, इसके लिए हम काफ़ी वीडियो बना चुके हैं और आगे भी हम Awareness का प्रोग्राम रखेंगे ताकि लोगों को पता चले कि Mental Health भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो अगर कोई व्यक्ति ऐसा है तो उसको आप डेफिनेटली आप एडवाइस करके किसी नज़दीकी psychologist या psychiatrist के पास डेफिनेटली भेजिए। हो सकता है कि आप उसकी हेल्प कर पाएं और उस हेल्प से, उस हेल्प की वजह से वो उस बीमारी से बाहर जल्दी निकल सकता है जिसके अंदर उसकी अभी अर्ली स्टेज है। क्योंकि अगर ये क्रोनिक हो जाती है, बहुत समय तक इसका इलाज नहीं होता है, तो उससे निकलना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है।
तो अगर आपके सोसाइटी में, आपके मोहल्ले में, आपके घर में, आपके ख़ानदान में, आपके ऑफिस में, आपकी फैमिली में, जहाँ पर भी आपके आपके साथ कोई व्यक्ति ऐसे है टच में है जिनके अंदर आपने एक सडन चेंज देखा है इस टाइप का कि या तो उनका एग्रेशन बहुत बढ़ गया है या डिप्रेशन बहुत, यानी कि वो मतलब मैं बहुत डीपली नहीं जाऊंगा, लेकिन हाँ कोई चेंज अगर आप देख रहे हैं और काफी समय से उसकी वजह से उसकी लाइफ डिस्टर्ब हो रही है, तो एक बार कोई एक असेसमेंट कराने में बुराई नहीं है। तो मेरा एक मैसेज ये था उन लोगों के लिए कि अगर आपके घर में या आपकी सोसाइटी में या आपके खानदान में, आपके ऑफिस में कहीं पर भी कोई इस तरह का व्यक्ति है या ये वीडियो वो व्यक्ति ही देख रहा है जिसको ये सिम्टम है, तो एक कंसल्टेशन जरूर लीजिए किसी अच्छे psychologist अपने नज़दीकी या अच्छे psychiatrist के साथ। और अगर आपको ये लगता है कि आप किसी भी वजह से वहां नहीं जा पाते हैं या जा चुके हैं और आपको कोई खास ऐसा आराम नहीं मिला है या कोई ऐसा आपको अच्छा उत्तर नहीं मिल पाया है, तो आप नीचे दिए गए नंबर पर NeuroMind TMS में अपना परामर्श लेके हमसे बात कीजिए। हमें लगेगा आपकी आपको अगर प्रॉब्लम है तो उसका डेफिनेटली उसका एक इलाज होगा और उसका उसका उससे बाहर निकलने की पूरी हम कोशिश करेंगे, जो हमारे पास अलग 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 टेक्निक है करने की। तो ये एक मैसेज था।